World geography के फैक्ट्स जो कि सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, इसमें ये हम देख रहे हैं, पहला पार्ट देख चुके हैं, सेकंड पार्ट देखेंगे। इसमें World Geography के फैक्ट्स हैं। पहले पार्ट में हम काफ़ी कुछ कवर कर चुके हैं कॉन्टिनेंट्स के बारे में, और अभी हम आइलैंड के बारे में देख रहे थे। तो मेजर आइलैंड अगर अकॉर्डिंग टू साइज यानी कि एरिया के हिसाब से देखेंगे तो सबसे बड़ा है ग्रीनलैंड, फिर न्यू गिनी है, फिर बोर्नियो है, फिर माडागास्कर है। ये मैं बता चुका हूँ आपको। अगर आप एज ए कंट्री ऑस्ट्रेलिया को भी इंक्लूड कर लोगे तो मतलब ये ऑस्ट्रेलिया भी है, ऑस्ट्रेलिया और ओशिनिया को मिला के ये सबसे छोटा कॉन्टिनेंट है और सबसे बड़ा आइलैंड है। लेकिन ऑफिशियली ऑस्ट्रेलिया को आइलैंड नहीं बोलते हैं। आंसर में अगर आपको पूछा जाएगा तो ग्रीनलैंड लिखना है, ये आप याद रखिएगा। Major rivers of the earth by length यानी कि लंबाई के हिसाब से पूरी दुनिया की सबसे लार्जेस्ट रिवर कौन सी है, वो है नील नदी, जो कि अफ्रीका से फ्लो करती है और मेडिटेरेनियन में उसका मेडिटेरेनियन में माउथ है, ऐसे फ्लो करती है नील नदी। देखिए नील कोई भी रिवर का माउथ होता है जहां पे आके वो मिल जाती है, जैसे गंगा का माउथ है बे ऑफ बंगाल में, तो ऐसे ही है नील नदी का है जो मेडिटेरेनियन में, मेडिटेरेनियन जो ये सी है उसमें है ये। और वैसे कुछ अभी 2007 में एक न्यूज आई थी कि अमेज़न, कुछ साइंटिस्ट बोल रहे थे कि अमेज़न लेंथ वाइज भी सबसे ज्यादा बड़ी रिवर है, लेकिन अभी तक जो फैक्ट बुकों में यही लिखा है कि नील नदी है और आपको आंसर भी यही लिखना है। अमेज़न जो रिवर है साउथ अमेरिका में है और ये ब्राजील और कई सारी कंट्री से पास करती है। थर्ड नंबर पे यांगजे रिवर जो कि एशिया की सबसे बड़ी है। फोर्थ नंबर पे मिसिसिपी मिसौरी जो नॉर्थ अमेरिका में है। फिर फिफ्थ नंबर पे ये एनएसी अंगारा एशिया में। फिर हुआंग रिवर यानी कि येलो रिवर जो चाइना से पास करती है। फिर उसके बाद है ओब इर्तिश रिवर रशिया से पास करती है एशिया में। फिर है अमूर रिवर और फिर लेना, फिर कॉन्गो, फिर ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, मेजर दो टॉप टू थ्री आपको याद रखनी है इसमें। फिर नाइजर रिवर है अफ्रीका से पास करती है। देखिए दोनों नाइल रिवर और Amazon river both can claim to be the world's largest river. नील नदी जो है वो लॉन्गेस्ट रिवर बाय लेंथ है और जो अमेज़न रिवर है वो it contains most water. तो अगर वाटर वॉल्यूम देखेंगे तो सबसे ज्यादा अमेज़न का है, यानी कि अमेज़न जो रिवर है वो इनंडेशन काफी ज्यादा करती है और इसके पास सबसे ज्यादा वाटर है और नील नदी जो है वो लेंथ वाइज सबसे बड़ी है, तो ये आप याद रखिएगा। मेजर लेक्स अगर आप वर्ल्ड के देखेंगे तो कैस्पियन लेक एशिया और यूरोप में है, ये सबसे बड़ी लेक है और लार्जेस्ट वाटर बॉडी है ये। देखो Caspian Sea is the largest enclosed inland body of the water on the earth by the area, मतलब largest enclosed inland body of the water on earth by area कौन सी है, कैस्पियन सी है।
और इसको वर्ल्ड्स की, वर्ल्ड की लार्जेस्ट लेक या फिर फुल फ्लेज्ड सी भी बोलते हैं इसको। तो कैस्पियन सी है सबसे बड़ी लेक पूरी दुनिया की। सेकंड नंबर पे सुपीरियर लेक, लेक सुपीरियर जो कि नॉर्थ अमेरिका में है। उसमें एक्चुअली नॉर्थ अमेरिका में पाँच ग्रेट लेक्स बोलते हैं इनको, आप याद रखिएगा। ये नॉर्थ अमेरिका में यूएस और कनाडा में ये एक, ये मतलब यूएस और कनाडा के बॉर्डर पे है पाँचों ग्रेट लेक्स। इसके लिए एक ट्रिक भी मैंने आपको बताई थी, H O M E S. इन लेक्स के नाम आपको याद करने हैं। पाँच लेक्स हैं, H O M E S है, जैसे कि लेक सुपीरियर हो गई एस से, और बाकी चार के नाम क्या हैं आप इसमें आंसर में बताइएगा कमेंट पे कमेंट करके। थर्ड नंबर पे है विक्टोरिया अफ्रीका की, और फिर ये हुरॉन लेक है नॉर्थ अमेरिका की, फिर मिशिगन है नॉर्थ अमेरिका की, फिर ये टंगानिका है ये, फिर बैकाल है एशिया की, ग्रेट बियर है नॉर्थ अमेरिका की, अराल सी है, फिर मलावी है, फिर ग्रेट स्लेव है, फिर ये इरी है, फिर विनीपेग है, फिर ओंटारियो है, फिर बालखाश है। तो ये कुछ मेजर लेक्स हैं। ये कैस्पियन सी की लोकेशन दी हुई है, ये है कैस्पियन सी। ये largest inland enclosed water water body है या फिर लार्जेस्ट लेक है पूरे वर्ल्ड में अकॉर्डिंग टू साइज। देखिए कितनी सारी कंट्रीज से ये घिरी हुई है, आप इसमें देख लीजिए। डीपेस्ट लेक अगर आप सब देखेंगे तो कि सबसे ज्यादा ग्रेटेस्ट डेप्थ किस लेक की है, तो वो है deepest lake on the earth is Baikal, जो कि रशिया में है। और फिर तंगानिका है ये, तंगानिका ये अफ्रीका में है। फिर कैस्पियन सी है, depth wise Caspian Sea third number पे और साइज वाइज नंबर वन पे है। डेप्थ वाइज नंबर वन है बैकाल लेक जो कि रशिया में है। फिर लार्जेस्ट अगर आप डेजर्ट देखेंगे पूरे प्लानिट में, तो लार्जेस्ट जो डेजर्ट हैं, अगर आप देखिए सब ट्रॉपिकल में देखेंगे या ओवरऑल भी अगर आप देखेंगे डेजर्ट, तो सबसे बड़ा डेजर्ट तो आपको पता ही होगा सहारा है, जो कि नॉर्थ अमेरिका में ग्यारह कंट्री से पास होता है। ग्यारह कंट्री के आपको नाम याद होने चाहिए। आप उसमें कमेंट बॉक्स पे लिख के बताइए कि कौन सी ग्यारह कंट्री की मैं बात कर रहा हूँ नॉर्थ अमेरिका की, नॉर्थ अफ्रीका की। सेकंड नंबर पे अरेबियन है जो कि डेजर्ट है मिडिल ईस्ट में। फिर ये कालाहारी है, सब ट्रॉपिकल की बात कर रहे हैं, ओवरऑल सबसे बड़ा सहारा है। और फिर सब ट्रॉपिकल में देखें तो सबसे बड़ा सहारा है, फिर अरेबियन है, फिर कालाहारी है जो कि अफ्रीका में है, साउथ अफ्रीका में, फिर ग्रेट विक्टोरिया है ऑस्ट्रेलिया में। आपको ये डेजर्ट किस कंट्री में, ये नाम याद रखना चाहिए। ये मैच द फॉलोइंग में आते हैं कई बार, मैंने इस पे एक पूरा वीडियो बना रखा है major deserts of the world, आप उसमें देख लीजिएगा। फिर सीरियन डिजर्ट है, सीरिया जॉर्डन इराक में है। फिर चिहुआहुआ डिजर्ट है, ये मैक्सिको यूएसए में है। फिर ग्रेट सैंडी डिजर्ट है ऑस्ट्रेलिया में। ग्रेट वाले ज्यादातर डिजर्ट ये ऑस्ट्रेलिया में है।
फिर ये सोनोरन डिजर्ट है, ये मैक्सिको और यूएस में बॉर्डर पे है। थार डिजर्ट है इंडिया पाकिस्तान में, गिब्सन डिजर्ट है ऑस्ट्रेलिया में, सिम्पसन डिजर्ट है ऑस्ट्रेलिया में, मोहावे डिजर्ट है साउथ वेस्ट यूएसए में। तो ये है सब ट्रॉपिकल वाले डिजर्ट। कूल कोस्टल में अटाकामा सबसे बड़ा डिजर्ट है, इसको तो driest desert of the world बोलते हैं। अटाकामा चिली में है ये, साउथ अमेरिका में। फिर नामीब है साउथ वेस्ट अफ्रीका में। फिर कोल्ड विंटर वाले में अगर आप देखें, कोल्ड जो डिजर्ट है, सबसे बड़ा कोल्ड डिजर्ट कौन सा है? गोबी, गोबी डिजर्ट है जो कि चाइना और मंगोलिया के दोनों के पार्ट में है। ये मंगोलिया है और ये पूरा ऐसे चाइना है और ये है गोबी। तो गोबी मंगोलिया और चाइना के दोनों के पार्ट में। फिर पैटागोनिया है अर्जेंटीना में, और अर्जेंटीना यानी कि साउथ अमेरिका वाले कॉन्टिनेंट में। फिर ग्रेट बेसिन है साउथ वेस्ट यूएसए में। फिर कराकुम है तुर्कमेनिस्तान में। फिर कोलोराडो प्लेटू है वेस्ट यूएसए में। फिर किजिलकुम है ये वेस्ट एशिया में। टकला मकान भी चाइना में है। दस्ते कावीर और दस्ते लुट ये करके ये ईरान में है। तो ये कोल्ड विंटर वाले हैं डिजर्ट। फिर पोलर अगर आप देखेंगे सबसे ज्यादा बड़े वो है अंटार्कटिक और फिर उससे बाद है आर्कटिक। सबसे बड़ा अगर आप देखेंगे वैसे डिजर्ट उस पूरी अगर अर्थ में देखेंगे तो सबसे बड़ा तो ये अंटार्कटिक ही होगा। और फिर अगर वैसे ये अंटार्कटिक एक्चुअली इसको कॉन्टिनेंट मानते हैं, इसलिए डिजर्ट मानते नहीं है, तो वैसे अगर लार्जेस्ट डिजर्ट प्लानिट में बोला जाएगा तो सहारा को मानेंगे। आप ये याद रखिएगा। और बाकी आपको डिजर्ट और उसकी किस कंट्री में लोकेशन है ये याद रखना चाहिए, और किस टाइप का डिजर्ट है, जैसे कुछ सब ट्रॉपिकल के लिए डिजर्ट के नाम दिया हुआ है, सहारा सब ट्रॉपिकल है जो सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट में होता है नॉर्थ अफ्रीका में। ग्यारह कंट्री के नाम बताइए आप कमेंट पे। अरेबियन है जो कि मिडिल ईस्ट में, कालाहारी साउथ अफ्रीका में, ग्रेट विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में। तो ये सब है सब ट्रॉपिकल। कूल कोस्टल है यानी कि कोस्टल है और ये कूल है, इनका काफी क्लाइमेट है। और अटाकामा को तो driest place on the earth बोलते हैं, ड्राइएस्ट डिजर्ट है ये पूरे अर्थ में, सबसे कम बारिश होती है यहाँ पे पूरे दुनिया में, पूरी अर्थ में मतलब। फिर ये कोल्ड विंटर है, ये कोल्ड डिजर्ट है, गोबी पेटागोनिया। इनके नाम और आप लोकेशन जरूर याद रखिएगा। एक वीडियो मैंने बना रखा है, उसमें मैंने पूरा इसमें पूरे वर्ल्ड मैप में लेके समझाया है कि कौन सा डिजर्ट किस जगह पे, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा जरूर। फिर पोलर में तो दो ही पोल हैं वर्ल्ड में, अर्थ में, एक अंटार्कटिक साउथ में और आर्कटिक है नॉर्थ में। फिर ये है ड्राइएस्ट इनहेबिटेड प्लेस। इनहेबिटेड का मतलब होता है कि जहां पे लोग बसे हुए हैं, जहां पे लोग रहते हैं। तो वो अगर आप देखेंगे तो ये असवान नाम की जगह है इजिप्ट में, जहाँ पे लोग बसे हैं और रहते हैं। सबसे ड्राइएस्ट प्लेस तो वैसे अटाकामा डिजर्ट ही है अगर ओवरऑल बड़े की बात करेंगे तो। और जहाँ पे लोग बसे भी हुए हैं वहाँ वो है आसवान इजिप्ट में। फिर लग्जर है, फिर अरिका डिजर्ट है चिली में, फिर आइका है पेरू में, एंटोफागस्टा है चिली में, फिर ये एल मिनिया है इजिप्ट में, आस्यूत है इजिप्ट में। तो ये आप देखिए इसमें कई सारे जो हैं वो अटाकामा वाले पार्ट में ही है ये।
फिर ये कॉन्टिनेंट वाइज अगर आप देखेंगे, सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट अकॉर्डिंग टू एरिया यानी कि अकॉर्डिंग टू साइज, तो सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन सा है? एशिया है। और फिर सेकंड नंबर पे कॉन्टिनेंट है अफ्रीका, थर्ड नंबर पे है नॉर्थ अमेरिका, साउथ पे, फोर्थ नंबर पे साउथ अमेरिका, फिफ्थ पे है अंटार्कटिका और सिक्स्थ पे है यूरोप और सेवेंथ पे है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया को कॉन्टिनेंट मानते हैं, इसीलिए ऑस्ट्रेलिया और ओशिना को मिला के ये एक, ये सबसे बड़ा आइलैंड नहीं है। तो सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट, ये आप सात कॉन्टिनेंट है पूरे वर्ल्ड में, उनकी लिस्ट है। एशिया, फिर अफ्रीका, फिर नॉर्थ अमेरिका, फिर साउथ अमेरिका, फिर अंटार्कटिका, फिर यूरोप और फिर ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया को कॉन्टिनेंट मानते हैं, एग्जाम में भी आपको आएगा तो ऑस्ट्रेलिया को कॉन्टिनेंट ही माना जाएगा, इसीलिए मेजर आइलैंड पूछेंगे तो ग्रीनलैंड होगा, ऑस्ट्रेलिया नहीं होगा। बाकी थर्ड पार्ट में करते हैं। Thank you for listening.